नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी ने कहा, पहले कबूतर छोड़ते थे, आज चीता छोड़ रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार शाम देश की नई राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति की शुरुआत की। इस दौरान उन्होंने इस नई नीति की खूबियां बताते हुए कहा है कि राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति परिवहन क्षेत्र की चुनौतियों का समाधान देने वाली, अंतिम छोर तक डिलीवरी की गति बढ़ाने और कारोबारी के लिए धन की बचत करने वाली है। इसके साथ ही उन्होंने मध्य प्रदेश के कुनो नेशनल पार्क में नामीबिया से लाए गए आठ चीतों को छोड़े जाने का जिक्र करते हुए कहा है कि आज देश बदल रहा है। पीएम मोदी ने अपने संबोधन में कहा, भारत आज दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, हमारा देश बदल रहा है। एक समय था जब कबूतर छोड़ते थे, आज चीता छोड़ते हैं। पीएम मोदी ने इसके साथ ही कहा, मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर होते भारत की गूंज हर तरफ है। भारत एक्सपोर्ट के बड़े लक्ष्य तय कर रहा है, उन्हें पूरे भी कर रहा है। भारत मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में उभर रहा है, वो दुनिया के मन में स्थिर हो रहा है। ऐसे में नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी सभी सेक्टर के लिए नई ऊर्जा लेकर आई है। मौसम विभाग ने बंगाल की खाड़ी के ऊपरी हवा वाले हिस्से में साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनने की संभावना जताई है। इसके प्रभाव से अगले 48 घंटे के दौरान बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर के सक्रिय होने का अनुमान है। इसके साथ ही एक बार फिर धनबाद में मौसम का मिजाज बिगड़ने की संभावना बढ़ गई है। मौसम विभाग ने जारी अपडेट के मुताबिक मानसून ट्रफ राजस्थान से बिहार और बंगाल होकर बंगाल की खाड़ी तक फैला है। मौसम विभाग ने जारी अगले पंद्रह दिनों के पूर्वानुमान में इस सप्ताह 22 सितंबर तक राज्य के ज़्यादातर हिस्सों में बारिश जारी रहने की संभावना जताई है। हालाँकि भारी बारिश जैसी परिस्थिति नहीं बनेगी। उसके बाद 23 से 29 सितंबर तक के दौरान भी बारिश होगी, पर सामान्य से कम वर्षा की संभावना जताई गई है। हजारीबाग बस हादसे पर राष्ट्रपति और पीएम मोदी ने जताया दुख, सात की मौत, 45 लोग घायल। Jharkhand के हजारीबाग जिले में शनिवार शाम बस हादसे में सात यात्रियों की मौत पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा समेत कई नेताओं ने दुख जताया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि हजारीबाग में हुए इस हादसे में लोगों की मौत से दुखी हूँ। इस दुख की घड़ी में मेरी संवेदनाएँ शोक संतप्त परिवारों के साथ है। प्रार्थना करता हूं कि हादसे में घायल सभी लोग जल्द से जल्द ठीक हो जाए। वहीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि हजारीबाग में हुई इस घटना से दुख हुआ। इस हादसे में प्रियजन को खोने वाले सभी परिवारों के प्रति मेरी हार्दिक संवेदनाएं। मैं सभी पीड़ितों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करती हूँ। इधर Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री व केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने भी कहा है कि सात लोगों की मौत और दर्जनों लोगों के घायल होने के खबर से दुखी हूँ।
Jharkhand में भीषण सड़क हादसा, बस पलटने से सात लोगों की मौत, 45 घायल। गिरिडीह से रांची जा रही शिवा नामक बस हजारीबाग में पलट गई। हजारीबाग बागोदर एनएच सौ पर दारू के बीच शिवानी नदी में बस पलट गई। इससे सात लोगों की मौत हो गई। इनमें हजारीबाग गुरुद्वारा कमेटी के राजू सिंह भी शामिल हैं। इस हादसे में 45 लोग घायल हो गए। इन्हें शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज हजारीबाग में भर्ती कराया गया। सभी लोग रांची धार्मिक कार्यक्रम कीर्तन में शामिल होने जा रहे थे। इसी बीच दुर्घटना हुई है। मृतकों में रानी सलूजा, रविंद्र कौर, हरेंद्र सिंह समेत अन्य शामिल हैं। khatiyan 1932 संबंधी फैसला दूरगामी राजनीति लाभ का कारण, अर्जुन मुंडा। 1932 के खतियान से संबंधित लाया गया प्रस्ताव आनन फानन में लिया गया फैसला हो सकता है। उक्त बातें सेवा पखवाड़ा के दौरान सरायकेला सदर अस्पताल में रक्तदान शिविर के दौरान आदिवासी मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कही। उन्होंने कहा है कि खतियान संबंधी फैसला दूरगामी राजनीतिक लाभ के कारण हो सकता है। उन्होंने यह भी कहा है कि सहचर भाव से समाज सेवा में जुड़े रहें। पर्यावरण सुरक्षा के साथ देश भर में सेवा पखवाड़ा मनाया जा रहा है। रक्तदान महादान है। आपके द्वारा किए गए इस दान के किसी के जीवन की रक्षा होती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्म दिवस के अवसर पर शुरू हुई इस पखवाड़ा के निमित्त भाजपा सरायकेला खरसावां युवा मोर्चा द्वारा सरायकेला सदर अस्पताल में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया था। कांग्रेस वाले चिदम्बरम सर से टिप्स लेकर रांची लौटे cm Hemant. आनन फानन में नई दिल्ली गए Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार को ही रांची वापस लौट आए हैं। नई दिल्ली में उन्होंने पूर्व केंद्रीय मंत्री पी चिदम्बरम से भी मुलाकात की। मुख्यमंत्री कार्यालय के अनुसार सीएम की यह शिष्टाचार मुलाकात थी। माना जा रहा है कि उन्होंने Jharkhand के ताज़ा राजनीतिक हालात को लेकर चिदम्बरम से चर्चा की है। इधर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता को लेकर निर्वाचन आयोग ने सुनवाई पूरी करते हुए राज्यपाल रमेश बैस को अपना मंतव्य भेज दिया है, लेकिन राज्यपाल ने अभी तक इस पर कोई निर्णय नहीं लिया। इसको देखते हुए निर्वाचन आयोग में हेमंत सोरेन का पक्ष रखने वाले अधिवक्ता वैभव तोमर और मलक भट्ट की ओर से निर्वाचन आयोग के सचिव को पत्र लिखा गया है। 1932 के मुद्दे पर सत्ताधारी दल और विपक्ष एक दूसरे पर हमलावर। जेएमएम झामुमो के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि भाजपा और आजसू आदिवासी मूलवासी विरोधी वाली मानसिकता की पार्टी है। भाजपा मीरजाफर हैं तो आजसू जयचंद्र हैं। भाजपा के एक नेता बाबूलाल मरांडी आदिवासी समाज से आते हैं, वहीं आजसू के एक नेता सुदेश महतो पिछड़े वर्ग से आते हैं। इन लोगों ने झारखंडियों को उसकी पहचान नहीं दी। बाबूलाल मिर्जाफर हैं और सुदेश महतो जयचंद की भूमिका में हैं। श्री भट्टाचार्य शुक्रवार को पार्टी कार्यालय में पत्रकारों से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि 22 वर्षों के संघर्ष के बाद झारखंडियों को उनकी पहचान मिली है।
दसवीं पास के लिए होम डिपार्टमेंट में वैकेंसी। जिला मजिस्ट्रेट और उपायुक्त पूर्वी सिंहभूम ऑफिस में नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए सुनहरा मौका है। इसके लिए जिला मजिस्ट्रेट और उपायुक्त पूर्वी सिंहभूम ने चौकीदार के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे हैं। इच्छुक एवं योग्य उम्मीदवार जो इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं, वे आधिकारिक वेबसाइट jamshedpur dot N I C dot in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। इन पदों के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 30 सितंबर है। बता दें, इस भर्ती प्रक्रिया के तहत कुल दो सौ चौरासी पद भरे जाएंगे। पीएम मोदी के जन्मदिन पर राजभवन में मोदी एट द रेट बीस पुस्तक का विमोचन। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रभाव और उनकी लोकप्रियता सिर्फ देश तक ही सीमित नहीं है, बल्कि विश्वव्यापी है। आज पूरा राष्ट्र यशस्वी प्रधानमंत्री का जन्मदिन पूरे उत्साह के साथ मना रहा है। उन्होंने प्रधानमंत्री के स्वस्थ एवं दीर्घायु जीवन की कामना करते हुए कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने कार्यों से पूरे विश्व में भारत का गौरव एवं सम्मान बढ़ाया है। राज्यपाल राजभवन में प्रधानमंत्री के जन्मदिन के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर आधारित मोदी एट द रेट बीस पुस्तक का विमोचन कर रहे थे। इस अवसर पर सांसद दीपक प्रकाश, सांसद आदित्य साहू, विधायक भानु प्रताप शाही समेत अन्य उपस्थित थे। जंगल बचाने और पर्यावरण संरक्षण के लिए बांस उत्पादन पर जोर दे। दुनिया भर में 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाया गया। इसका उद्देश्य प्राकृतिक संसाधनों को बचाना है, जंगलों को काटने से बचाना है। बांस का इस्तेमाल बढ़ेगा तो जंगल की कटाई रुकेगी और इससे पर्यावरण का संरक्षण होगा। यही वजह है कि बांस का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल बढ़ाने पर जोर दिया जा रहा है। Jharkhand में भी बम्बू ट्रीटमेंट प्लांट बनाए गए हैं, जहां बांस को न केवल घुन लगने से बचाने के लायक बनाया जाता है, बल्कि प्रोसेसिंग के बाद उसकी उम्र भी बढ़ जाती है। जितिया व्रत 18 सितंबर को, 19 को सूर्योदय के बाद पारण। जितिया का व्रत 18 सितंबर को है। व्रत का पारण 19 सितंबर को सूर्योदय के बाद होगा। जितिया संतान के स्वस्थ जीवन व लंबी आयु की कामना का व्रत है। इसमें माताएं निर्जल व्रत रखती हैं, श्रद्धा व विश्वास के साथ जीमूत वाहन की पूजा अर्चना करती हैं। बता दें, शारदीय नवरात्र 26 सितंबर से शुरू हो रही है, जो 5 अक्टूबर तक चलेगी। Jharkhand से पंजाब व दिल्ली में हो रही अफीम की तस्करी में सीआरपीएफ समेत चार अरेस्ट। पश्चिम सिंहभूम पुलिस अफीम के खिलाफ लगातार अभियान चला रही है। इसके बावजूद अफीम के कारोबार ने जिलों भर में धीरे धीरे अपनी आगोश में लेना शुरू कर लिया है। पश्चिमी सिंहभूम पुलिस ने अफीम की तस्करी करने वाले सीआरपीएफ जवान चार तस्करों को धर दबोचा है। उनके पास से पुलिस ने दो किलो अफीम और दो लाख पंचानवे हजार रुपये नकद सहित अन्य चीजें जब्त की है। अफीम के इस कारोबार में जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है, उनमें से एक तस्कर सीआरपीएफ का जवान भी है।
टाटा कर्मचारियों को साढ़े अठारह प्रतिशत बोनस। जमशेदपुर के टाटा कर्मियों में शनिवार की रात प्रबंधन और यूनियन के बीच समझौते पर सहमति बन गई है। तय फार्मूले के तहत साढ़े अठारह फीसदी पर बोनस समझौता हुआ। समझौते के तहत कर्मचारियों को अधिकतम एक लाख चौदह हजार चौवन रुपये, वहीं न्यूनतम सैंतीस हजार चार सौ अठहत्तर रुपये, जबकि औसत सतहत्तर हजार पाँच सौ इक्यानवे रुपये बोनस मिलेगा। कंपनी के कुल सात सौ बानवे कर्मचारियों के बीच छः करोड़ तेरह लाख रुपए बोनस की राशि बांटी जाएगी। विश्वकर्मा पूजा पर साहेबगंज में खास मेला। साहेबगंज जिले का विश्वकर्मा पूजा काफ़ी प्रसिद्ध है। वर्षों से यहाँ का विश्वकर्मा पूजा मेला बिहार बंगाल में प्रसिद्ध है। यहाँ का विश्वकर्मा पूजा मेला देखने बिहार और बंगाल से श्रद्धालु आते हैं। कहा जाता है कि विश्वकर्मा पूजा पर यहाँ लगने वाला मेला बिहार के भागलपुर और बंगाल के मालदा में भी नहीं लगता। यही वजह है कि लोग मेला देखने पहुँचते हैं। Jharkhand के साहेबगंज में विश्वकर्मा पूजा पर 17 और 18 सितंबर को भव्य मेला लगता है। Jharkhand में बकरी शेड का हो रहा दुरुपयोग। Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम जिले के घाटशिला प्रखंड की 22 पंचायतों में बकरी शेड योजनाओं का खुलेआम दुरुपयोग हो रहा है। कई जगह ऐसा मामले सामने आए हैं जहां बकरी शेड में बकरियों की जगह लोग रह रहे हैं। उन्होंने मनरेगा योजनाओं का निरीक्षण किया, जिसमें कई खामियां पाई गई। उन्होंने विभागीय अभियंताओं को सुधार करने का निर्देश भी दिया है। बता दें, डीडीसी प्रदीप प्रसाद शनिवार को अपनी टीम के साथ घाटशिला प्रखंड की जोड़सा पंचायत पहुंचे और कई योजनाओं का निरीक्षण किया। केंद्रीय कृषि मंत्री ने किचन गार्डन से कुपोषण को मुक्त करने की की अपील। भारत के 740 कृषि विज्ञान केंद्र से शनिवार को पोषण अभियान के तहत केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ऑनलाइन जुड़े। उन्होंने किसानों को संबोधित किया। दारीसाई के किसानों ने भी उन्हें ऑनलाइन सुना। केंद्रीय मंत्री ने किसानों से कहा है कि घर में किचन गार्डन लगाए, यह पोषण को बढ़ावा देने वाला एकमात्र बेहतर चीज़ है। घर के आंगना या घर के पिछवाड़े में छोटी सी जगह में आप विभिन्न तरह की साग सब्जियां और फल लगा सकते हैं। इससे पोषण को बढ़ावा मिलेगा। सतरंगी सब्जियां पोषण के लिए उपयोगी है। पोषण अभियान के तहत आयोजित समारोह में कई कृषि वैज्ञानिक शामिल हुए। लोहरदगा में हथियार संग तीन अपराधी गिरफ्तार। लोहरदगा जिले के कुड़ू थाना क्षेत्र के छोटकी चांपी खरवा गड्ढा तालाब के पास से कुड़ू थाना पुलिस ने हथियार गोली के साथ तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया है। इन अपराधियों की हुई जांच में नाइन एम एम का पिस्टल और दो कारतूस भी मिला। पुलिस पूछताछ में पता चला है कि ये तीनों अपराधी किसी बड़े घटना को अंजाम देने के फिराक में थे। इसकी गुप्त सूचना एसपी आर राम कुमार को लगी, जिसके बाद एसपी ने कुड़ू थाना प्रभारी अभिनव कुमार की अगुवाई में पुलिस टीम गठित कर सूचना का सत्यापन करते हुए अपराधियों को चिन्हित कर गिरफ्तार करने का निर्देश दिया।
विश्व में लोकप्रिय हैं पीएम मोदी, राज्यपाल। राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रभाव और उनकी लोकप्रियता सिर्फ देश तक ही सीमित नहीं है, बल्कि विश्वव्यापी है। पूरा राष्ट्र यशस्वी प्रधानमंत्री का जन्मदिन पूरे उत्साह के साथ मना रहा है। उन्होंने प्रधानमंत्री के स्वस्थ एवं दीर्घायु जीवन की कामना करते हुए कहा है कि उन्होंने अपने कार्यों से पूरे विश्व में भारत का गौरव एवं सम्मान बढ़ाया। राज्यपाल राजभवन में प्रधानमंत्री के जन्मदिन के अवसर पर मोदी एट द रेट बीस पुस्तक का विमोचन कर रहे थे। उक्त अवसर पर सांसद दीपक प्रकाश भी मौजूद थे। बच्चा चोर समझकर गिरिडीह के युवक को धनबाद में पीट पीट कर मौत। गिरिडीह अहिल्यापुर थाना क्षेत्र के बुधुडीह गांव निवासी सत्ताईस वर्षीय प्रदीप रवानी को बुधवार रात को धनबाद के कोत्ता कुसमा में बच्चा चोर कहकर लोगों ने जमकर पिटाई कर दी। बाद में S N M M C H में इलाज के दौरान शुक्रवार रात को उसकी मौत हो गई। स्वजनों ने शनिवार को बिना पोस्टमार्टम के शव को गांव लाकर अंतिम संस्कार कर दिया। बता दें, घटना से स्वजन काफी सहमे हुए हैं। उन्होंने इस घटना की जानकारी प्रशासन को नहीं दी है। अचानक हुई इस घटना से पूरा परिवार दुखी है। गिरिडीह में इंटर की दो छात्राओं से रेप, आठ आरोपी गिरफ्तार। Jharkhand के गिरिडीह जिले के बिरनी थाना क्षेत्र में इंटरमीडिएट की दो नाबालिग छात्राओं के साथ दुष्कर्म के मामले में पुलिस ने आठ आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। दुष्कर्म मामले को गंभीरता से लेते हुए एसपी अमित रेणु ने एसडीपीओ नौशाद आलम के नेतृत्व में विशेष टीम का गठन कर तत्काल आरोपियों को गिरफ्तार करने का निर्देश दिया, जिसके बाद महज तीन दिन में पुलिस ने चौतरफा घेराबंदी कर कांड में शामिल सभी सात आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि पुलिस की सख्त कार्रवाई देख मुख्य आरोपी श्रीकांत वर्मा ने थाने में खुद आत्मसमर्पण कर दिया। वहीं आरोपी को संरक्षण देने व भगाने में सहयोग करने के जुर्म में तीन लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। Jharkhand के चिड़ियाघर में जानवरों की देखभाल की रिपोर्ट से केंद्र ने जताई चिंता। Jharkhand के सबसे बड़े और सबसे अधिक देखे जाने वाले चिड़ियाघर भगवान बिरसा जैविक उद्यान में रखे गए जानवरों की देखभाल को लेकर चिंता जताई गई। यह एक केंद्रीय द्वारा तैयार की गई रैंकिंग सूचना में शीर्ष दस में जगह बनाने में विफल रहा। बता दें, रांची के ओरमांझी क्षेत्र में 104 हेक्टेयर क्षेत्र में फैले जैविक पार्क ने पहली प्रबंधन प्रभावी मूल्यांकन रिपोर्ट में देश के तेईस मध्यम श्रेणी के चिड़ियाघरों में सत्रहवां स्थान हासिल किया, जो हाल ही में जारी किया गया था। सरला बिरला में राज्य स्तरीय योगासन प्रतियोगिता शुरू। योगासन स्पोर्ट एसोसिएशन ऑफ Jharkhand के द्वारा तृतीय राज्य स्तरीय योगासन खेल प्रतियोगिता का उद्घाटन सरला बिरला विश्वविद्यालय के बीके बिरला प्रेक्षागृह में मुख्य अतिथि रांची सांसद संजय सेठ व विशिष्ट अतिथि विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर गोपाल पाठक, डॉक्टर नीलिमा पाठक व एसोसिएशन के अध्यक्ष संजय सिंह के संयुक्त रूप से किया गया।
इस अवसर पर मुख्य अतिथि सांसद संजय ने कहा है कि योगा को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान से भारत का गौरव बढ़ा है। इस वर्ष योग दिवस पर एक सौ अड़सठ देशों में योगा किया गया, जो कि गौरव की बात है। हाई कोर्ट ने रिम्स में इलाज की दयनीय स्थिति पर जताई चिंता। Jharkhand हाई कोर्ट ने रिम्स में इलाज की दयनीय स्थिति व मेडिकल सामग्री की कमी को लेकर स्वतः संज्ञान से दर्ज जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए रिम्स प्रबंधन को कार्यशैली पर फटकार लगाई। Chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने मौखिक रूप से टिप्पणी करते हुए कहा है कि सिर्फ आपूर्ति का आदेश जारी करने से नहीं होगा, सामग्रियों की खरीदारी हुई अथवा नहीं, इसका भी ध्यान रखना होगा। खंडपीठ ने कहा है कि प्रत्येक व्यक्ति का जीवन कीमती है। रिम्स प्रबंधन मरीजों की जिंदगी बचाने के लिए हर संभव उपाय करे। कॉटन, बैंडेज, सीरीज सहित सभी प्रकार की दवाओं का स्टॉक खत्म होने से पहले ही मंगा लिया जाना चाहिए। छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति के लिए सभी जिलों से मांगा प्रस्ताव। Jharkhand में प्रथम चरण में पच्चीस हजार नौ सौ छियानवे शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर जिलों से अधियाचना मांगी गई है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इस संबंध में सभी जिलों को दिशा निर्देश भेजा है। जिलों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि राज्य में इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य के बीस हज़ार आठ सौ पच्चीस व स्नातक प्रशिक्षित उनतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर शिक्षकों के पद सृजित किए गए हैं। इनमें से पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति के लिए जिलों से अधियाचना देना को कहा गया है। जिलों को पचास हज़ार पदों का आरक्षण रोस्टर क्लियर करने का भी निर्देश दिया गया है। धनबाद में चार सौ बयासी कुपोषित बच्चों की हुई पहचान। हर साल सितंबर माह में महिला व बाल विकास मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय पोषण माह मनाया जाता है। इसके तहत शून्य से छः साल तक के बच्चे, गर्भवती महिला व धातृ महिलाओं को कुपोषण से बचाने, सीमित संसाधन में संतुलित आहार की जानकारी दी जाती है। जिला समाज कल्याण विभाग द्वारा कुपोषण व एनीमिया से संबंधित पोस्टर बैनर आंगनबाड़ी केंद्र में भेजकर सेविका व सहायिकाओं के माध्यम से लोगों को कुपोषण के प्रति जागरूक भी किया जाता है। इसके बावजूद जिले के आठ प्रखंडों में बाईस तेईस में अगस्त तक चार सौ बयासी कुपोषित बच्चे हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.